Good morning traders, welcome back to a new video. सुप्रभात, जय श्री राम। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में, इस नए वीक में। ये वाला जो हमारा वीक है वो छोटा वीक होने वाला है क्योंकि फ्राइडे को है छुट्टी। तो पंद्रह तारीख है शायद फ्राइडे को, फ्राइडे को गुरु नानक जयंती है जिस कारण से छुट्टी है। उसके बाद यानी पंद्रह को हमारी छुट्टी हो गई, सिक्सटीन सैटरडे है, सेवनटीन है संडे। उसके बाद एटीन्थ को जो है वो शायद हमारा सेशन होगा, नाइनटीन्थ को हमारा सेशन होगा और ट्वेंटी को वापस से छुट्टी होने वाली है because Maharashtra में इलेक्शन है। तो जिस दिन जो सारे चेंजेस अप्लाई होने वाले थे उस दिन भी हमारी छुट्टी रहने वाली है। ये था बेसिक इन्फॉर्मेशन मार्केट्स को लेके। चलिए अब डिस्कस करते हैं आखिर ये वीक कैसा रहने वाला है, किस तरीके से मार्केट में हम मूवमेंट देख सकते हैं। सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ वीकली चार्ट से, फिर आपको सब कुछ बताऊंगा। तो ये हमारे पास यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी का वीकली चार्ट है और ये bank nifty का वीकली चार्ट है, ये मिड कैप का है। निफ्टी फिफ्टी में अगर आप फोकस करेंगे तो यहाँ पर आपको क्लियरली नज़र आएगा कि एक होल्ड करने की कोशिश हो रही है, ऐसी कोशिश हो रही है कि मार्केट को यहाँ पर रोका जाए। अगर ये लेवल आप देखोगे तो ये जो लेवल है वो थोड़ा सा ख़राब लेवल है because ये हमारे पास ट्वेंटी डेमा था। अगर मार्केट इससे पहले होल्ड करता ना, जैसे यहाँ पे होल्ड कर रहा था, तो पॉसिबिलिटी थी कि हम बहुत जल्दी ऊपर निकल जाएंगे। बट अभी क्या हुआ है, अभी ऐसा कुछ सिचुएशन फॉर्म हो रहा है कि मार्केट ने ब्रेकडाउन किया है और यहाँ से रिटेस्ट करके नीचे गिरने की कोशिश कर रहा है। तो अगर बाई चांस इस लेवल के हम ऊपर चले जाते हैं, जो रिसेंट स्विंग बना हुआ है, तो एक आशा रह सकती है, एक होप रह सकता है कि मे बी मार्केट अब यहाँ से ऊपर चले जाए। ये गलती से फेक ब्रेकडाउन हो गया था ट्वेंटी डेमा का, मार्केट यहाँ से ऊपर उठ जाए। बट अगर डाउन साइड में हमको कंटिन्यूएशन नीचे की तरफ देखने को मिल गया, मतलब ये क्लियर है कि मार्केट का मूड बहुत ज़्यादा ख़राब है, मार्केट नीचे गिर के यहाँ पे रिटेस्ट करके वापस से लोअर हाई लोअर लोस के पैटर्न बनाते हुए नीचे की तरफ जा रहा है, तो that will not be a good situation. अगर आप bank nifty देखोगे तो bank nifty कंप्लीटली साइडवेज है, जिसने ट्वेंटी डेमा को अभी भी ब्रेकडाउन नहीं दिया और ये ट्वेंटी जो डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है इसको बहुत दिनों से होल्ड कर रहा है। एटलीस्ट ये हंड्रेड को तो इसने टच ही नहीं करा है, लगभग जुलाई का टाइम हो गया, दो हज़ार बाईस जुलाई का। आप सोच रहे हो कितना दिन हो गया, मतलब लगभग दो साल होने को आए हैं, दो साल से भी ज़्यादा आप मान के चलिए कि इसने hundred day exponential moving average को टच नहीं किया। बीच बीच में ये फिफ्टी को आके टच करता है, नहीं तो हमेशा ट्वेंटी के आसपास ही ये साइडवेज होता हुआ नजर आता है। तो bank nifty अभी उतना कमज़ोर नहीं हुआ है जितना कमज़ोर निफ्टी हो चुका है, बट bank nifty भी ऐसा एज सच कोई साइन ऑफ इंप्रूवमेंट नहीं दिखा रहा है। बस bank nifty एक जगह पे कंसोलिडेट कर गया और जो निफ्टी है वो धीरे धीरे करके नीचे की तरफ फिसलते गया। यही प्राइस एक्शन का डिफरेंस है जो हमें देखने को मिल रहा है। वीकली कैंडल्स देखोगे तो डोजी ही फॉर्म हुई थी दोनों में। अगर डेली चार्ट की बात करें तो डेली चार्ट में यहाँ पर ट्वेंटी ई एम ए का जो रेजिस्टेंस लिया था निफ्टी फिफ्टी ने, ट्वेंटी ई एम ए का रेजिस्टेंस। bank nifty तो पूरा साइडवेज है, इसके बारे में बात नहीं कर सकते। यहाँ पे ट्वेंटी ई एम ए का रेजिस्टेंस लिया था और ये जो चैनल स्ट्रक्चर फॉलो हो रहा है ना, इसी चैनल स्ट्रक्चर को निफ्टी ने अभी तक कंटिन्यू किया है। तो मार्केट स्ट्रक्चर में एज सच कोई चेंज देखने को नहीं मिला। इसका जो मार्केट स्ट्रक्चर है वो आपको बेरिश ही नजर आएगा, इसका मार्केट स्ट्रक्चर आपको साइडवेज नजर आएगा। तो इसमें हम ऐसे पॉजिटिव या नेगेटिव नहीं कह सकते। अगर आपको कुछ कहना है तो साइडवेज से हल्का नेगेटिव कह लो, बट डायरेक्शन की क्लैरिटी अभी निफ्टी बैंक में नहीं है। मिड कैप में भी जो लोअर हाई लोअर लोस का पैटर्न था वो कंटिन्यू हो रहा है। इसमें भी जो प्राइस एक्शन है वो स्लाइटली बेरिश है, बट बेटर देन निफ्टी 50 है, because fall उतना ज़्यादा नहीं आया। जो चैनल की जो लेंथ, जो विड्थ है वो थोड़ी चौड़ी है, मतलब मार्केट ज़्यादा साइडवेज ड्रिफ्ट कर रहा है rather than falling down, but ये काफ़ी तेज़ी से नीचे की तरफ गिर रहा है। अब बात करते हैं आज की। आज क्या मूड माहौल है, सैटरडे संडे में क्या हैंडओवर हुआ, क्या इंपॉर्टेंट खबरें हैं हमारे लिए। सबसे पहली बात यह है कि हम हल्का फुल्का आज गैप डाउन ओपन हो सकते हैं, मतलब आप मान के चले कि 0.3% के आसपास या उससे थोड़ा ज़्यादा थोड़ा कम गैप डाउन हम खुल सकते हैं। बट जो मार्केट का मूड माहौल है वो बढ़िया नहीं नज़र आ रहा। मार्केट में हमें यहाँ पे दिक्कतें जो हैं वो देखने को मिल रही हैं, तो गैप डाउन ओपनिंग संभव है। अब गैप डाउन ओपनिंग क्यों हो रही है? अगर आप डेली चार्ट में चलते हो और अमेरिका का चार्ट देखते हो तो भैया अमेरिका में दिक्कत नहीं है। ये चीज़ हमें जान के चलना पड़ेगा कि अमेरिका में इस वक्त कोई भी समस्या नहीं है। जो सारी समस्या क्रिएट हो रही है वो या तो हमारी अपनी है या फिर हम दूसरे ग्लोबल सिचुएशंस को समस्या मान के उस पर रिएक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, बट हम अमेरिका पे अभी रिएक्शन नहीं दे रहे हैं। अब देखोगे तो क-, पिछले फ्राइडे के दिन भी अमेरिका में हमें एक ठीक ठाक सा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिला। इसके साथ साथ अगर आप देख रहे हो बिटकॉइन, यहाँ भी मार्केट काफ़ी ऊपर जा रहा है। गोल्ड जो है, गोल्ड थोड़ा सेटल डाउन हुआ है, बट बिटकॉइन भी रुकने का अभी फिलहाल नाम नहीं ले रहा। इसके साथ साथ मैं आपको कुछ और दिखाता हूँ। अगर आप यहाँ पर स्टॉक्स में जाते हो और जो ट्रंप साहब के शेयर्स हैं वो देखते हो तो वहाँ पर भी आपको एक अपसाइड मोमेंटम देखने को मिलेगा। Trump media and technology group शायद ये वाला नहीं है, वो नहीं यही है। देखो 15% का इंक्रीमेंट आपको देखने को मिला, 15% मार्केट जो है ऊपर की तरफ आपको नजर आया। इसके साथ साथ मैं आपको टेस्ला के शेयर्स दिखाता हूँ। तो अगर आप टेस्ला का शेयर देखोगे ये भी काफ़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ बढ़ा है। मतलब क्लियर कट एक इंडिकेशन है कि जो अमेरिका में पॉजिटिविटी है वो अमेरिका के इलेक्शन के कारण है, ट्रंप साहब के कारण है। बट मैंने आपको पहले भी बताया था कि ट्रंप साहब का जो आना है वो हमारे मार्केट के लिए ओके ओके न्यूज़ है, ऐसी कोई बहुत ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ नहीं है। और डिपेंड करेगा कि वो किस हिसाब से अपने इस नए वाले टर्म में काम करते हैं, वो डिपेंड करेगा ग्लोबल मार्केट। तो ग्लोबल मार्केट अभी अमेरिका से कोई हिंट नहीं लेना चाह रहा है और वो आपको यहाँ पर भी नज़र आएगा। अगर ग्लोबल मार्केट्स आप देखोगे अमेरिका ग्रीन में है, बाकी सब लाल में, यूरोप लाल में है और एशियन मार्केट्स भी लगभग आपको रेड में ही नज़र आएंगे। तो कहीं ना कहीं जो मैं मान के चल रहा हूँ कि जो सेंटीमेंट हैंडओवर हुआ है वो थोड़ा सा बेरिश हुआ है, मार्केट हल्का फुल्का हमें यहाँ पर नेगेटिव नज़र आ रहा है। जो बीते पिछले दिन क्या हुआ था, सबसे पहली ज़रूरी चीज़ क्या है कि चाइना ने अपना स्टिमुलस दिया था। अब चाइना का जो स्टिमुलस था ना वो उतना स्ट्रांग नहीं था। उन्होंने मेनली अपने गवर्नमेंट को मदद करी थी कि यार हम गवर्नमेंट को अभी पैसा दे रहे हैं, जो प्राइवेट सेक्टर है उसको बाद में देंगे। चाइना की इकोनॉमी अलग तरीके से काम करती है, मोस्ट ऑफ the चीज़ में ना चाइना के गवर्नमेंट का हाथ रहता है। तो एक तरीके से मान लो स्टिमुलस जितना चाहिए था उतना नहीं मिला। तो ये न्यूज़ इंडिया के लिए क्या है, ये न्यूज़ इंडिया के लिए पॉजिटिव हो सकती है। बट आप समझ रहे हो ना, एक पॉजिटिव न्यूज़ मतलब हल्की फुल्की कहीं से पॉजिटिव न्यूज़ आ गई, बट इसका अभी एज सच मार्केट कोई रिएक्शन देता हुआ नहीं नजर आ रहा है। चीज़ें जो हैं वो बेरिश ही नज़र आ रही हैं। तो आज के दिन का ग्लोबल हैंडओवर बेरिश है, जो डेटा बता रहा है वो भी बेरिश बता रहा है। एक बार न्यूज़ वगैरह और अभी देख लेंगे, बट मामला अभी बेरिश है। बट जो चार्ट आपको बताएगा फाइनल वही अभी डिसाइड करेंगे और उसके ऊपर अभी हम आ रहे हैं।
और मुझे आपको एक इंपॉर्टेंट खबर ये बतानी थी कि यहाँ पर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई के कृष्णन है, कोई ऑफिशियल है, ऑफिशियल हैं कोई, उन्होंने कहा है कि केवल एक्रेडिटेड इन्वेस्टर्स को ही एफएनओ में ट्रेड करना चाहिए। तो पहली चीज़ आप ये जान लो कि ये कुछ भी सच नहीं है और ये एनएसई के ऑफिसर कह रहे हैं और एनएसई का जो बिजनेस है वो ट्रेडर से ही चलता है। ट्रेडर्स ट्रेड करते हैं तो एनएसई को पैसा मिलता है, ठीक है, ये चीज़ आप जान के रखो। तो कोई कंपनी का ऑफिसर कोई ऐसा क्यों कहेगा कि यार मेरा बिजनेस आप ख़राब कर दो, पहले ये एंगल आप सोच लेना। बट ये कह क्या रहे हैं, ये कह रहे हैं कि जो एफएनओ trading करने के लिए ना आप एक क्राइटेरिया निकाल दो, वो क्राइटेरिया जो पास करेगा केवल उसी को ट्रेड करने मिलेगा। अभी सेबी ने क्या किया, सेबी के जो नए रूल्स आए हैं उस नए रूल में सेबी ने आपको कहा है कि भैया ये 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 टर्म्स कंडीशन है, अगर आप इसको फॉलो कर रहे हो तो आप ट्रेड करो, मैं मुझे मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता आप कौन हो, आप बहुत ज़्यादा गरीब हो, आपके पास कुछ पैसे नहीं है, आप इतना पैसे ले आओ, आप ट्रेड कर लो। मैंने केवल लॉट साइज इंक्रीज़ किया है, ठीक है। तो अभी जो फंडामेंटल रेगुलेशंस हैं, जो वर्किंग है, कैसे ऑप्शंस काम करते हैं, उसको बदलने की कोशिश की गई है। कोई बैरियर या रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगा है, वो रिस्ट्रिक्शन अपने आप लग जा रहा है, वो कॉमन सेंस है, बट अभी सेबी ने ऐसा ऑफिशियल कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया है। बट ये जो एक्रेडिटेड इन्वेस्टर वाला क्राइटेरिया अगर आ जाएगा तो यहाँ पर बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। अभी का जो क्राइटेरिया है एक्रेडिटेड इन्वेस्टर के लिए, उसके लिए आपकी जो टोटल नेटवर्थ है वो पाँच करोड़ की होनी चाहिए। पाँच करोड़ आपकी नेटवर्थ होनी चाहिए और मतलब आपके पास लिक्विड एसेट होना चाहिए। लिक्विड एसेट मतलब आप समझ रहे हो, जो आपके हाथ में हो चीज़ें, जो पाँच करोड़ की लगभग आपकी नेटवर्थ तो उससे ज़्यादा ही होगी, तभी आपके पास फाइव करोड़ का लिक्विड एसेट होगा। और फिफ्टी लाख प्लस आपकी हर साल की अर्निंग होनी चाहिए। अगर आप ये क्राइटेरिया पास नहीं कर रहे हो तो आपको option trading नहीं करने दिया जाएगा, ऐसा इनका कहना है। तो पहली चीज़ क्या है कि आपको परेशान होने की ज़रूरत है, अभी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं मैं वीडियोज़ इस पर भी बना सकता था, लेकिन मैं रूमर्स पे वीडियो नहीं बनाता हूँ। रूमर्स अगर कोई आता है, अगर कोई ठोस चीज़ आई, कोई ऐसा पता चला कि सेबी सर्कुलर निकाल रही है, कुछ निकाल रही है, तो मैं उस पर ऊपर वीडियो बना के आपको विस्तार से समझा दूंगा। बट अगर ये हो जाता है ना तो देखो, पहली बात ये संभव क्यों नहीं है, ये मुश्किल है बहुत ज़्यादा। क्यों मुश्किल है? क्योंकि जो ट्रेडर्स है ना वो लिक्विडिटी का बहुत बड़ा हिस्सा है। वन थर्ड मार्केट में लिक्विडिटी मेरे हिसाब से ट्रेडर्स ही देते हैं, खासकर ऑप्शन मार्केट की अगर आप बात करो। और एफएनओ का काम केवल trading के लिए नहीं होता है, एफएनओ का काम हेजिंग के लिए होता है। अब मान लो मैं छोटा ट्रेडर हूँ, मैंने दस रिलायंस के शेयर्स खरीदे हैं, तो मेरा भी तो हक बनता है ना कि मैं अपनी पोजीशन हेज कर सकूँ, कि जो बड़ा प्लेयर है वही अपनी पोजीशन हेज करेगा, मैं अपना पोजीशन नेकेड लेके जाऊँ। क्यों नेकेड लेके जाऊँ भाई? मार्केट में ऐसे पार्शियलिटी क्यों कर रहे हो आप डिफरेंट प्लेयर्स के लिए? ये गलत बात है ना। तो इसीलिए एफएनओ का काम हेजिंग के लिए है, प्राइस उसके लिए है कि आपको पता चल सकता है कि फ्यूचर में क्या-क्या चीज़ें हैं, कुछ कहते हैं उसको, एग्जैक्ट टर्म्स मुझे याद नहीं आ रहे, बट ये सारी चीज़ों के कारण ना आप एफएनओ में ऐसे बैरियर नहीं लगा सकते हो इतना बड़ा। अगर आप ग्लोबल मार्केट की बात करो तो कुछ ग्लोबल मार्केट्स में बैरियर है, अमेरिका में कुछ कंडीशंस हैं, कुछ है, लेकिन अगर ये पचास करोड़ वाला नियम आ गया तब तो खेल खत्म है भैया। आप नियम ले आओ, पचास हज़ार का ले आओ, साल में पचास हज़ार इनकम हो, ऐसा कुछ छोटा नियम ले आओ तो भी चलेगा, क्योंकि जो तीस हज़ार से ट्रेड कर रहा है वो उसको तो क्वालिफाई कर ही लेगा। देखते हैं क्या होता है, it's just a rumour still, अभी भी कोई भी चीज़ें जो है वो क्लियर नहीं हुई हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा।
आज कोई इंपॉर्टेंट डेटा नहीं आने वाला है। ये बहुत देखो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जेफरीज ने इंडिया में 60% स्टॉक्स, जो 63% ऑफ कंपनी है जिसको वो ट्रैक करता है, सारी कंपनी को ट्रैक नहीं करते बड़े जो ये जो एनालिसिस फर्म्स होते हैं, बट जितनी भी कंपनियों को ये ट्रैक करते हैं उनमें से लगभग 1/3 कंपनी को, 2/3 कंपनी को इन्होंने कहा है कि भैया इनमें जो अर्निंग है वो गिरने वाली है और हमारा जो फॉल आया वो इसीलिए आया क्योंकि कंपनी ने ख़राब रिजल्ट्स पेश किए थे। तो ये काफ़ी चिंता वाली बात है। अब देखो चीज़ें जब बुरी होती है ना, सच बता रहा हूँ आपको, जब चीज़ें बुरी होती है, मार्केट गिरता है ना, तो जो सारी बैड न्यूज़ होती है ना वो एम्पलीफाई होकर दिखने लगती है, जो सारी अच्छी न्यूज़ होती है वो छुप जाती है। तो इसीलिए ये सब जो ख़राब ख़राब छोटे, और पता है सेबी बहुत गलत कर रहा है। सेबी के चक्कर में ना मार्केट ऑलरेडी ख़राब था, मैं ये नहीं बोल रहा सेबी के चक्कर में मार्केट गिरा, मार्केट का मूड ख़राब था और उस ख़राब मूड में सेबी अपने नियम ला ला के मार्केट को और गिरा रहा है। वो बोल रहा है हम एफ एन ओ ट्रेडर्स को बचाना चाह रहे हैं, ना वो एफ एन ओ ट्रेडर्स को शांति से छोड़ रहे हैं और ना इन्वेस्टर को शांति से छोड़ रहे हैं। इन्वेस्टर भी परेशान है बेचारा कि मार्केट क्यों गिर रहा है, अमेरिका ऑल टाइम हाई पे है, हम क्यों गिर रहे हैं, क्यों गिर रहे हैं। सबकी ऐसी तैसी हो रखी है केवल कुछ बैड रेगुलेशंस के कारण। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, थोड़ा उन्हें सोचना समझना चाहिए। आज रिजल्ट देखोगे, ओएनजीसी का रिजल्ट है, ब्रिटानिया का, हिंडाल्को का, श्री सीमेंट का, टाटा मोटर्स के नतीजे बढ़िया नहीं आया, प्रॉफिट 11% गिरा है गिरा है। जैगुआर लैंड रोवर है उसका भी प्रॉफिट हमें गिरता हुआ नजर आया। एशियन पेंट के भी बढ़िया रिजल्ट बिल्कुल नहीं है। एशियन पेंट्स का ये मान के चलना चाहिए था कि एशियन पेंट्स के रिजल्ट अच्छे नहीं आएंगे। जब से बिरला ने एंट्री किया है, बिरला वाला जो था, तो यार ये जो बड़े बड़े हाउसेस होते हैं ना, ये जब भी किसी सेक्टर में एंट्री करते हैं तो इनके पास ऑलरेडी बहुत सारा फंड होता है, ब्रांड ट्रस्ट होता है, तो ये ऑलरेडी चीज़ें बहुत एक लेवल पे बिल्ड कर लेते हैं। ऐसा नहीं स्टार्टअप की तरह कि आप शुरू करो, 4 साल स्ट्रगल करो, फिर जाके आपको कोई ट्रैक्शन दिखेगा। ये इमीडिएटली ट्रैक्शन जनरेट करना स्टार्ट कर देते हैं, इनका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क सब बन जाता है, फटाफट बन जाता है, तो उसका इम्पैक्ट बाकी कॉम्पिटिशन पे देखने तो मिलेगा ना। तो इसीलिए एशियन पेंट में दिक्कत हमें देखने को मिली है। बाकी जाके आप चेक कर लीजिएगा आपको क्या क्या स्टॉक्स के बारे में देखना है, और कोई इंपॉर्टेंट तो नहीं है। ऑयल के प्राइसेस हल्के फुल्के गिरे हैं। ऑयल के प्राइसेस इसीलिए गिरे हैं क्योंकि ट्रम्प साहब आए हैं तो उन्होंने कहा है कि डी डी एस्केलेशन करेंगे। बाकी देखते हैं क्या होता है। ऐसा कोई बहुत बड़ा फॉल नहीं है, 2% के आसपास गिरावट हमें देखने को। चार्ट में चलते हैं, अब चार्ट डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट बता रहा हूँ। अब से मैं केवल निफ्टी 50 में ट्रेड करने वाला हूँ, जैसा मैंने वीडियो बना के आपको बताया था। मैं निफ्टी बैंक नहीं ट्रेड करूँगा, मिड कैप नहीं ट्रेड करूँगा, क्योंकि देखो रूल्स चेंज हो जाए फिर जाके अडेप्ट करो, उससे बढ़िया थोड़ा पहले से अडेप्ट करना स्टार्ट कर दे। तो मैंने डिसाइड करा है इस वीक से मैं ये बिल्कुल ट्रेड नहीं करूँगा। और इसके पीछे का रीज़न है, मैं आपको टेलीग्राम पे मुझे याद आएगा तो मैं आपको स्क्रीनशॉट भेज दूंगा। पिछले फ्राइडे को मैंने सेंसेक्स पर एक ट्रेड लिया था और अब धीरे धीरे मैंने ये नोटिस करा है कि वोलेटिलिटी जो है वो बहुत ही ज़्यादा बेकार होते जा रही है और लिक्विडिटी ख़त्म हो रही है। मिड कैप से भी ख़त्म हो रही है और सेंसेक्स से भी ख़त्म हो रही है। मैंने ऑप्शन ट्रेड किया था यहाँ पर, लगभग मान लो आप, मैंने ऑर्डर डाला था 290 के आसपास। जब 290 का प्राइस दिख रहा था तो मैंने ऑर्डर पंच किया था, मेरा वो ऑर्डर जाके एग्जीक्यूट हुआ था 350 कुछ के आसपास। मतलब आप मान के चलो मार्केट खुलते ही ना मैं 60, मतलब ट्रेड लेते ही मैं 60-70 पॉइंट के लॉस में था। तो ये फ्रीक ट्रेड हो गया था मेरे साथ। मेरे साथ एक फ्रीक ट्रेड हुआ था जब एकदम स्टार्ट हुआ था सेंसेक्स, उसके बाद एक बार भी फ्रीक ट्रेड्स मेरे साथ नहीं हुए थे।
और ये मेरे साथ फ्री ट्रेड हो गया, इसलिए थोड़ा सा चूना लग गया फ्राइडे के दिन पे। ये एक सिंगल ट्रेड ने पूरा गेम बिगाड़ दिया, नहीं तो फ्राइडे का दिन मेरा बहुत अच्छा जा रहा था। तो पर्सनली एक हिट लेने के मतलब जब इंसान कहीं से ठोकर खाता है तो समझ में आता है कि अब सही वक्त है चीज़ें छोड़ दें। तो मुझे लग रहा है कि अब जो बड़े प्लेयर्स हैं उनका एल्गो भी निफ्टी की तरफ शिफ्ट हो रहा है, वो भी अब इनको धीरे धीरे छोड़ रहे हैं, इसीलिए वोलेटिलिटी वापस आ रही है। तो मैं मुझे इनके प्रीमियम अब सही नहीं लग रहे हैं मिड कैप, खासकर मिड कैप के और सेंसेक्स के। तो मिड कैप सेंसेक्स में नहीं ट्रेड करने वाला हूँ, फिर निफ्टी कर सकता हूँ बट वो भी कोई फ़ायदा नहीं है करके, क्योंकि नहीं रहेगा। तो एक काम करते हैं, और सेंसेक्स में बाद में भी ट्रेड नहीं करूँगा। सेंसेक्स ने जो धोखा दिया है मुझे बहुत बुरा लगा उस दिन, मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा फ्रस्ट्रेटेड हो गया था, बट फिर मैंने कंट्रोल किया कि ये पार्ट ऑफ गेम है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे मैं अब केवल निफ्टी फिफ्टी ट्रेड करने वाला, बट मैं आप लोग को गाइड कर दूंगा जब तक चीज़ें हैं, मिड कैप वगैरह के बारे में भी बताते रहूँगा। तो स्टार्ट करते हैं मिड कैप से ही। आज मिड कैप की एक्सपायरी है, तो ये मिड कैप का चार्ट है, ये ये हमारे पास यहाँ पे मिड कैप निफ्टी का चार्ट है। अब देखोगे तो सिचुएशन यहाँ पे खराब हो रही है। फिलहाल एक चैनल में हम चल रहे हैं, इस तरीके का जो ये फॉलिंग चैनल बना हुआ, इसी चैनल को हम यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं। नीचे के आसपास जो आप सपोर्ट देखोगे, सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट 12,360 के आसपास है, because ये गैप फिलिंग का लेवल है। तो अगर आज मार्केट गैप डाउन खुलता है, कुछ भी होता है, तो 12,375, 350 इस लेवल के आसपास आप नज़र रखेंगे, मार्केट यहाँ से सपोर्ट ले सकता है। बट अगर इसका ब्रेकडाउन हो गया तो चीज़ें जो हैं वो गड़बड़ हो जाने वाली है। जनरली अगर मिड कैप के बिहेवियर की आप बात करोगे ना, तो मिड कैप इस तरीके से बिहेव करता है। मान लो ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, तो मिड कैप यहाँ पे आएगा, ऐसे फटाफट गिरते हुए यहाँ पे रुकेगा और एक बार और तगड़ा फॉल कर देगा और एक फिर तगड़ा अपसाइड मोमेंटम ला देगा। तो ये वाला जो एक्स्ट्रा फॉल आपको देखने को मिलता है ना, इस फॉल में भी पैसा बन जाता है। और अगर आपको लग रहा है कि यार ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, ये गिरावट नहीं आनी चाहिए थी, तो मार्केट फट से रिकवर कर जाएगा, बट रिकवर से पहले वो आपको एक फॉल दिखा के जाएगा। तो ऐसा कुछ बिहेवियर रहता है मिड कैप का। अगर फॉल आता है तो हम नीचे यहाँ पे गैप पेंडिंग है 12,250 का, वहाँ पे भी आ सकते हैं। बट आपको लेवल्स टू लेवल्स ट्रेड करने हैं। अगर सपोर्ट लेके घूमने लगे ना तो रेडी रहो कि यार ये घूम के निकल जाएगा, ये बिल्कुल घूम के निकल सकता है। ये उसी टाइप का स्टॉक जो है वो हमें देखने को मिलता है। तो पहला चीज़ व्यू क्या है, स्टार्ट हमारा बियरिश होने वाला। अब बियरिश स्टार्ट के बाद किधर जाएंगे ना ये अभी क्लियर नहीं है, क्या पता ऊपर भी निकल जाए। मान लो गैप डाउन खोलना फटाफट फटाफट ऊपर जाने लगे तो वो भी संभव है। तो बेयरिश स्टार्ट है, थोड़ा देर वेट करेंगे, मार्केट का मोमेंटम देखेंगे, फिर ट्रेड करेंगे। इमीडिएटली बाइंग में मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। हाँ, अगर पहली कैंडल बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल बन गई तब तो बात ही अलग होगी, इतनी बड़ी ग्रीन कैंडल बन गई तो हम कुछ नहीं कर सकते। बट जनरली मैं ये मान के चल रहा हूँ कि इतनी बड़ी ग्रीन कैंडल शायद ना बने। अब देखो मान के चलने से कुछ नहीं होता, अगर बन जाती है तो एग्रेसिव बाइंग नहीं करना, बाइंग आराम से करेंगे। ये देखो ऊपर से ट्रेंड लाइन आ रही है, अगर ऊपर जाने लगते हैं तो इस ट्रेंड लाइन पर हम पहुँच सकते हैं, धीरे धीरे करके इस ट्रेंड लाइन पर पहुँच सकते हैं। तो ऐसा भी कुछ प्राइस एक्शन आपको देखने मिल सकता है कि इस ट्रेंड लाइन पर पहुँचे और वहाँ से फिर रेजिस्टेंस लेके गिरने लगे। तो अप साइड में कोई जल्दीबाजी नहीं है, डाउन साइड में भी ऐसे एज सच कोई हड़बड़ी नहीं है, बट डाउन साइड का मूवमेंट थोड़ा अच्छा हमें देखने को मिल सकता है। लेवल्स टू लेवल्स काम करेगा, कोशिश ये करेगा कि सुबह सुबह एकदम इमीडिएटली पोजीशन ना बनाए, नौ उन्नीस पे नौ बीस पे थोड़ा पाँच दस मिनट वेट करके कैंडल देख के आप अपनी पोजीशन बना सकते हो। टॉप टू बॉटम अगर आप फिफ्थ ड्रॉ करते हो ना तो यही पॉइंट फाइव पॉइंट सिक्स का एरिया है, अगर ये पॉइंट सिक्स का एरिया ब्रेकडाउन हो गया तो फॉल आ सकता है मार्केट में एक, लेकिन फिर भी मिड कैप है तो थोड़ी वोलेटिलिटी एक्सपेक्ट करते हुए चलेंगे।
These are the important levels जिस पे आप नजर रख सकते हो आज के लिए। सेम अगर आप बात करो निफ्टी फिफ्टी की, तो ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है। निफ्टी फिफ्टी में पिछले दिन कुछ खास हुआ नहीं, एक डोजी सी कैंडल बनी थी, बट मार्केट आपको एक रेंज दे के चला गया। वो रेंज ये है कि अगर ट्वेंटी थाउजेंड जो twenty four thousand zero forty है इसका ब्रेकडाउन होता है तो मामला बेरिश हो जाएगा, और ऊपर की तरफ twenty four thousand two eighty अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो मामला जो है वो थोड़ा सा बुलिश होता हुआ आपको नजर आता है। तो इस रेंज के अंदर ज़्यादा कुछ करना नहीं है, मार्केट नॉन डायरेक्शनल रहेगा। ब्रेकडाउन हुआ तो मामला बेरिश हो जाएगा और हम वापस से जो रिसेंट लो है ना उसको टेस्ट कर लेंगे। यहाँ पे एक ऐसी ट्रेंड लाइन भी आ रही है, ड्रॉ कर लो आप, बट जो इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है वो ये रिसेंट लो है twenty three thousand eight forty का। अगर रिसेंट लो ब्रेकडाउन हो गया तो फिर से एक शार्प सेलिंग के दो तीन सेशंस आपको देखने को मिल सकते हैं और मार्केट फिर कौन सा, मतलब चैनल में ऐसे ही होता है, जब भी मार्केट ऐसे नीचे इस तरीके से मार्केट जाता है और यहाँ से रेजिस्टेंस लेके नीचे गिरता है, फिर इस तरीके से ऊपर उठा मान लो और फिर यहाँ कहीं पे आ गया, और अगर ये लो ब्रेकडाउन होता है तो एक दो दिन शार्प सेलिंग आती है और फिर मार्केट हल्का फुल्का ऊपर उठने लगता है। तो अभी ऐसे चैनल में चल रहे हैं तो वही बिहेवियर मान के चलते हैं। अभी रेंज के अंदर कुछ ज़्यादा नहीं करना है, ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे तो बड़ा मोमेंटम संभव है, नहीं तो बड़ा अपसाइड नहीं आएगा। हर राइज पे सेल करने की कोशिश करनी पड़ेगी। अगर इस रेंज के अंदर भी रहता है तो हल्का sideways to bearish behaviour रहेगा। इस रे, इस रेंज का ब्रेकडाउन होता है तो टोटल बेरिश, ऊपर जाता है तो हल्का फुल्का पॉजिटिव बिहेवियर रह सकता है। निफ्टी बैंक की अगर आप बात करते हो तो निफ्टी बैंक ऐसा लग रहा था कि रुकने की कोशिश कर रहा है, बट यहाँ भी वो फॉलिंग चैनल बन चुका है, इसी फॉलिंग चैनल के अंदर चल रहा है फिलहाल। अगर ब्रेकडाउन करे फॉलिंग चैनल का तो चीज़ें जो है वो गड़बड़ होने वाली है, क्योंकि ये साइडवेज है। साइडवेज देखो, साइडवेज आप समझ रहे हो, ऐसे करके दिखा रहा हूँ ना तो भी आपको ये रेंज नजर आ जाएगी। मैं इस रेंज की बात कर रहा हूँ, नीचे ये लेवल सपोर्ट पे है और ये लेवल यहाँ पे रेजिस्टेंस पे है, और अगर ब्रेकडाउन करने का मन किया तो नीचे एक और भी सपोर्ट अवेलेबल है, तो मार्केट फटाक से इधर कहीं पे आ सकता है। फिर यहाँ सपोर्ट लेके अगर ऊपर जाना चाहे तो ऊपर चले जाएगा। अभी क्या करेगा किसी को नहीं पता। अगर ब्रेकडाउन कर दे तो चीज़ें फिर से बेरिश होना स्टार्ट हो जाएंगी। एसबीआई का रिजल्ट आया था जो भी उतना बढ़िया नहीं आया, उम्मीद थी और ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट आने की, बट वो नहीं आया एसबीआई का रिजल्ट उतना अच्छा, जिस कारण से प्रेशर हो सकता है आज में भी बिल्डअप होता हुआ आपको नजर। ये थी कंप्लीट एनालिसिस। अगर आप ऑप्शन चेन का डेटा देखोगे ओपन इंटरेस्ट का, तो चीज़ें जो हैं वो उतनी बढ़िया अभी फिलहाल आपको नहीं नजर आएंगी। पीसीआर 0.69, 0.72, निफ्टी की भी हालत ख़राब है। मिड कैप का पीसीआर भी बेरिश है, bank nifty का भी पीसीआर बेरिश है, फिन निफ्टी का भी बेरिश है, सेंसेक्स का भी बेरिश है। पीसीआर हर जगह से आपको ख़राब नजर आएगा। एफआईडीआई डेटा अगर आप देखते हो तो कैश मार्केट में यहाँ पर सेलिंग ही हो रही है। तीन हज़ार करोड़ का माल बेचा गया, एक हज़ार करोड़ का माल खरीदा गया। दो दिन से मैं ये नोटिस कर रहा हूँ, मैंने आपको फ्राइडे के दिन भी बताया था कि डी I I's ने खरीदना कम कर दिया है। डी I I सत्रह सौ करोड़, सत्रह सौ करोड़ खरीद रहे हैं, यहाँ तीन तीन चार चार हज़ार करोड़ का माल बेचा जा रहा है। तो क्या डी I I के पैसे ख़त्म हो गए हैं? That is the big question. और अगर डी I I's भी सेल करना शुरू कर दे तो क्या होगा? That is the even bigger question जो हम बाद में देखेंगे। तो ये फिलहाल आज की कंप्लीट एनालिसिस थी। Best of luck for today. आराम से ट्रेड करेगा, किसी भी प्रकार की कोई हड़बड़ी नहीं है, सोच समझ के ट्रेड करें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching the video. Channel subscribe कर दीजिएगा।